सुनीत भंगी और बुद्ध कई बार कई जो विवर हैं उन्होंने कहा है कि आप सुनीत भंगी के ओपर भी एक वीडियो बना है कन्फूजन बहुत ज़्यादा है क्योंकि सुनीत नाम का भंगी भगवान बुद्ध के समय है तो इसका मतलब यह है कि भंगी जो लोग है वो भगवान बुद्ध के समय है यह एक मिथक और एक कहानी तो कि कहानी बिक बहुत रही है कहानी इतनी ज़्यादा बिक रही है यूटूब पे कि आप किसी बहुत बड़े महापुरुस के नाम से जो सबसे ज़्यादा चलता है पूरी दुनिया में कैसी भी मिथक बना के कहानी आप डाल दो वो हिट हो जाती है और आपने अगर यूटूब पे या फेस्वुक पे कुछ पैसा दे के उसको प्रमोट किया है तो वो 4-5-6 लाक लोग उसको देख लेते हैं आप प्रमोट ना करो तो अलग बात है अगर आपने प्रमोट किया तो फिर यूटूब और फेस्वुक उसको आगे बढ़ाते हैं उसको जबज़स्ती सेयर करते हैं फैकते हैं और लोग उसको देखते हैं तो जितनी ज़्यादा कहानी ऐसी होगी जो तक्षव पर आधरित नहीं होगी मन गरंद होगी जूटी होगी उतनी ज़्यादा चलती है कहानी इस प्रिकार है कि भगवान बुद अपने भिक्कुर संग के साथ में जा रहे हैं तो दूर कहीं कोई सुनित नाम का जो यूवक है वो वहाँ ज़्यादा लगा रहा है साफ कर रहा है और वो भगवान बुद को आता देख के छुप जाता है भगवान बुद आते हैं उसको बलाते हैं वो जजजगता है डरता है और डर के मारे हाथ बांदे हुए और बुलकुल ऐसा जैसे मुजरिम हो उनके सामने पेस होता है भगवान बुद उसको कहते हैं कि आप धम सीखना है आप धम सीखो तो वो थोड़ा सकुच आता है बड़ा विश्मकारी आँकों से देखता है कि मैं भंगी होके कैसे धम को सीखूंगा भगवान आप क्या क्या रहे हैं फिर भगवान उसको बिक्कुल संग में सामिल करते हैं उसको धम सिकाते हैं उसका नाम सुनित भंगी है तो वो अरत हो जाता है और वो सुनित भंगी अरत के नाम से जाना जाता है और लोग बड़ी महिमा मंडित करते हैं कि देखो भगवान ने भंगी को धम सिकाया सुनित नाम के भंगी को धम सिकाया और भी कहते हैं कि फलाने नाई को सिकाया फलाने इसको सिकाया पर ध्यान देना आप किसी चमार को नहीं सिकाया ध्यान देना भगवान ने किसी मार को नहीं सिकाया ध्यान देना आप किसी लोदे को समझा देता सफाई का कोई काम नहीं था भगवान बुद्ध के समय में यानि सफाई का रोजगार और पेसाई नहीं था क्योंकि सफाई करेगा किसकी जो भगवान बुद्ध जहां रहते हैं कपिल बस्तु वहां तो गड़ब में बसता है सब अपना काम अपने हाप करते हैं और जो पसंजीत है वो दूर रह दियता है कोसल में तो कोसल में रहता है तो उसका एक छोटा सा राज है मगर लोहा तक तो है नहीं लोहे का डाउट है कि लोहा था नहीं था और सेना है तब तक बनी नहीं और कहीं कोई रजवाले नहीं है कहीं कोई रोड नहीं है कहीं कोई चौराया नहीं है कहीं कोई हाता नहीं है जिसको साफ करे और कौन साफ करेगा भगवान बुद्ध के संग में जितने भिक्कु संग है उनकी साफ सफाई के नियम विने पीटक में वो खुद ही अपना जो मढ़य बिष्टा जो लेटिन या ट्टी जो भी खुद करते थे, खुद ही साफ करते थे जहांग भी जंगल में जाते थे कोई ऐसे जितने भी इस्थल यह कोई ऐसे थे भीने, कोई बीमार अपना कोई विष्टा करने तो अलग बात है और सभी अपना ज़ाड़ू लगाते थे तरसल इसको जो सफाई काम है इसको सकेरन बोला जाता था क्योंकि सफाई काम तो था नहीं तो सब सकेरन लेके आते थे सकेरन या बहुरन बहुरन माने होता था बृद्धी करना और सकेरन माने होता था साफ करना और सकेरन से ही कुड़ा जो सकरठान बना हुआ है यानि कुड़े का धेर बना हुआ है वो घूरा बोलते थे उसको जहां वो सरता था और खेत में जागे पड़ता था तो ऐसा कहीं कोई कुड़ा नहीं था क्योंकि कच्चे रास्ते थे तो सफाई की लोग कहां से आए मगर सुनित जो नाम है या सुनित जो भंगी है भंगी हो सकता है क्योंकि भगवान बुद्ध जो बिद्या सिकाते थे जो जानकाई देते थे वो होती थी अपने राग और दुएस को यानि अपने दुखो को और अपने जितने भी प्रिकार की जो लोग लालच है और जितनी प्रिकार की इटसा है या कभी इटसा कभी नहीं मुर्गता है उसको भंग करने की बिद्या सिकाते थे भंग का मतलब है खतम होना खंड़ित खंड़ित होना टुकड़े टुकड़े होना तो उसको भंग करने की जब अवस्ता सिखाते थे और विद्या सिखाते थे तो जो विक्ति सीख जाता था उसको कहते थे कि ये भंगवान हो गया भंगी हो गया भंगवान बुद्ध यानि जो सिद्धत गौतम थे जब उन्होंने सबसे पहले वैसा कूर्णमा को अपने सरीर को भंग किया अपने दुखों को भंग किया तो पहले भंगी बने हो दुनिया के पहले भंगी और बाद में जो लोग अरत होते गए वो उनके बाद में भंगी बनते चलेगे तो भंग ग्यान की अवस्ता बहुत उची अवस्ता है यानि कि जो भंग ग्यान प्राप कर लेता है वो भंगी होता है तो अगर भंगी होता है तो सुमित को भंगी इस तरह से बोला चाह सकता है मगर सुनित का एक बात ध्यान दीजिए कि अरत जब भगवान बुद्ध किसी को भिक्को संग में शामिल करते थे तो उसकी सारी चीज खतम हो जाती थी जातियां तो थी नहीं उन दिनों तो जो वर्ण है वर्ण का मतलब है रंग या तो उसका अस्वेत है यानि सफेद रंग है जिसको बोलते है स्वेत वर्ण या बोलते है अश्वेत या है उसका सुवर्ण है यानि कि जिसका हिरन जैसा रंग है जिसका सोने जैसा रंग है सुवर्ण है जो भारत की तालिरों है या संकर वर्ण है यानि दोनों कलर से दोनों रंगों से मिक्स हुआ क्योंकि वर्ण का मतलब कलर होता है रंग होता है तो या तो सोने जैसा रंग है जो भारत का है या सफिद रंग है बलकुल जो बाहर का है और या उन दोनों का मिला जुला रंग है जिसको संकर रंग बोलते हैं तो जाती तो थी नहीं फिर वो जातियां बोलते हैं जनम को यानि हर एक आदमी का जो जनम होता है एक प्राणी की जाती होती है, चाहे वो चीटी है, चाहे वो कोई जीटा है, या कोई मच्छर है, या कोई छोटा कीट है, या बड़ा है, या हती है, सबका एक जर्म होता है, जर्म को जात बोत है, तो जब भगवान बुद्द के विक्कुर संग में आता है आदमी, तो उसका वन भी खतम हो जाता है उसका गोत भी खतम हो जाता है गोत का मतलग है उसके कुल का नाम वो भी खतम हो जाता है और उसका नाम भी खतम हो जाता है यानि पुराना नाम वो ले ले लेते हैं नया नाम वो देते हैं वो बाल नहीं रख सकता कपड़े भी एक से पहनेगा क्योंकि समानता समय रहनी है और जो पहले आया वो बड़ा भिक्कू जो बाद में आया वो छोटा भिक्कू होता है तो वहाँ एज जो होती है वो सिख्छा से होती है कि तब आप नदा के लिए तब से एज हो गई तो ये बात बिल्कुल किलियर कर दे हैं सुमित सफाई का काम नहीं कर रहा जो लोगों ने इस पर किताब छापी है या जो लोग इसका अध्यन कर रहे हैं वो दुवारा से सोचें अच्छी तरह से सोचें क्योंकि सुनित अगर भंगी है तो हरीजन सब्द नहीं है वहाँ पे और वालमीक सब्द नहीं है लाल बेगी सब्द नहीं है लाल बेगी सब्द बहुत बाद में बनाया है हेला सब्द नहीं है हेला पाली के सब्द है लाल बेगी का मतलब है लाल बेगमी ये पंजाब के अंदर सब्द डवलप हुआ है जो भिक्वों के लिए है और इसके अलाबा जो और जाती आज की समय है उसका तो हमाँ जिक्री नहीं है चमार एक प्रमुक शब्द है जो पूरे भारत में मिलता है मगर चमार सब्द का कोई बंदा वहाँ नहीं है एक जिक्र तक नहीं है तो इसका क्या मतलब है कि चमार कोई धम को सीखा नहीं या चमार कोई धम में आये नहीं चमार समन लोग हैं भारत के लोग हैं जो कुश्वा है जो साक्य हैं जो और लोग हैं उनकी जाती का कहीं जिक्री नहीं है कि वो जाती साहिए क्योंकि जातियां तो वहाथ थी नहीं, उनके गोत हैं, जातियां बाद में बनी हैं इसलिए चीवर से चमार बना है सब्द, क्योंकि चीवर बहुत हुआ कता था और चीवर धारी लोग बहुत थे तो साहित है मैं आचानक से चीवर सब्द गायव हो गया, चीवर यानी चादर और उसका चमार सब्द बन गया अभी का है चमार सब्द ज्यादा पुराना नहीं है, इसको ध्यान रखिए क्योंकि अगर भगवान बुद्ध के समय में जातियों के अधार पर कहीं दिख्खा होती, दिख्षा होती, पढ़ाई होती ये विक्कु बनते तो सारी जातियों का कहीना के जिक्र मिलता, मिलता नहीं है, इसको क्लियर रखिए इसलिए ब्रांती मिटा दीजिए सुनित समण है, यहीं का है, भारत का है, मून निवासी है सफाई का पेशा बहुत बात में आया है, सफाई वाले लोग सफाई के पेशे से पहले क्याप करते थे ये वो बताएंगे जो उनकी आज की डेट में समस्या को देख रहे हैं ये जो चमार सब्द है ये अचानक कहां से आ गया और भगवान बुद्ध के समय में चमार सब्द कहां चला गया था ये चीवर वाले सारे चमार बीच में कैसे बन गए ये वो लोग देखें जो उनका ध्यान रखते हैं और उनकी बात को आगे बढ़ा के पढ़ा के लिखके देखते हैं कि उन्हें समझना चाहिए कि ये सब्द कहां हैं महार सब्द देख भी नहीं है महार का मतलब में हार भी हो सकता है और महा हार भी हो सकता है बहुत सारे जिक्र हैं उसके अंदर मगर महार सब्द सारे नागवन सी लोग हैं चमार नागवन सी लोग हैं जो जिनको ये कहना बलकुल बंद कर दीजिए कि कोई भंगी जाती का कोई बंदा जिसका नाम सुनित है वो भगवान बुद्ध के विक्कुर संग में सामिल हुआ और भगवान की बड़ी करोणा और बड़ी कमपा थी क्यों भगवान ने भंगी को भी दिखा दिया भगवान ने किसी हरिजन को किसी जाती को क्योंकि जाती थी नहीं उन्होंने समन समाज के लोगों को दिया सारे ही समन समाज के लोग पे जातीयां उस समय थी ही नहीं धन्यवार बाबु ये बाबु का करेक्टर मुझे बहुत ज़्यादा याद रहता है वैसे तो बाबु जो सब्ध है वो जो भारत के लोगों में बदवू आती थी तो अंगरेज लोग कहते थे बादवू यानि कि जो सरकारी छेतर में काम करते थे उनके नीचे जो यहां सरकार चलती थी अंगरेजों की तो उसके नीचे जो किलर कुआ करते थे उनमें से बदवू आती थी तो उसको क कहते हैं जैसे आओ बाबु जी आओ या और बाबु क्या हाल है जो बड़े बड़े अफसर होते हैं उनको भी बाबु कहते हैं जो सरकार में नेता होते हैं उनको भी बाबु कहते हैं बड़ा बाबु चोटा बाबु यानि जो सबसे बड़ा है सबसे बड़ा बाबु और जो बहुत अच्छा पैसा मिल जाता है अब बिन्जिस वाला दिमाग मेरा था तो मैं पढ़ता था और टूसनली लेता था उस समय लगबग आज से 25-30 साल पहले एक घंटा पढ़ाने का सवाज सो रुपे मिलता था सवाज सो रुपे बहुत बड़ी एमाउंट होती थी उस समय और अगर दो घंटे पढ़ा दिये किसी के घर जागे तो धाईज सो रुपे हो गए आपकी पॉकेट पनी बहुत बढ़िया हो गई खर्चा बहुत कम होता था था उस समय इसकूटर से आना जाना या बाइक से आना जाना और उपर से खादेदारी अलग होती थी कॉफी, चाय, बिसकूटर, काजू, बादाम रिच लोग पैसे वाले लोग हैं ऐसे ही एक पैसे वाले लोग यहाँ वैश्ट दिल्ली के अंदर जो पाकिस्तान से आये हुए पाकिस्तान जो छेतर है जब भारत में था तब महां से आये हुए क्योंकि जब बटवारा हुआ था तो जो शातिर और तेज लोग थे जो जागरुक लोग थे जो जागे रहते हैं उन्हें पता था आज की देट में उसको refugee कह सकते हैं क्योंकि दिल्ली में तो refugeeों का बाजार गरम है बहुत सारे लोग हैं जो refugee हैं और सारे अरपती हैं क्योंकि सब नहीं आके यहां business किया है पाद में कुछ service में भी आगे और नेतागरी में भी चलेगे politics में चलेगे वहां भी उन्होंने अच्छे पैसे कमाए है तो वो refugee family थी, business man थी तो लड़का पढ़ता नहीं था मौज मस्ती वाला था किकिट बगरा बहुत खेलता था तो tuition bureau से call आई कि आपको वहाँ tuition पढ़ाना है मैं वहाँ tuition पढ़ाना गया तो मैं अपना tuition पढ़ाता था वो बाबू बीच मैं tuition पढ़ाते समय कॉफी, चाय जो demand आपकी है पिस्ता, बादाम जो भी बढ़िया से बढ़िया मिठाई है क्योंकि वो rich लोग थे पैसे कोई कमी नहीं तो उनकी मिठाई भी बढ़िया होती थी दिल्ली की batch वो लेके आता था तो मैं वहाँ चाय नास्ताव करता था वो लड़का कभी-कभी आता था, कोई कभी नहीं आता था मेरा बड़ा pre-students था, बहुत बढ़िया था हमारे relational massage students के साथ अच्छे रहे हैं, teacher वाले और student वाले कम रहे हैं, और एक mentor वाले ज़ादा रहे हैं तो एक वार मैंने देखा कि बाबू को वो बहुत ज़्यादा रफ तरीके से बोल रहे हैं बाबू को गाली भी बखते थे बाबू को जो जो सचिलाके भी तो बाबू को इनमयोट करते थे यानि कि बाबू को इस तरह से टीट करते थे कि बाबू का कोई अस्तित भी नहीं है बाबू उनका नौकर था पूरे 24 घंटे का नौकर उनी के घर में रहता था सुबह उठता होगा तो सुबह से लेकर राब तक जब तक आखिरी आदम नी सोता होगा तक तक वो काम करता होगा और जब पहला आदमी उठता होगा तो उसकी सेवा में लग जाता होगा सारे काम उसके जुम्में ठक भी जाता होगा चट्चडा भी जाता होगा तो गालियां भी खाता था सारी चाहें वो औरत है या आदमी है सब उसको बहुत गंदित नरीके से मुलाते थे ठीट करते थे मैं उसका वैवार देखता था क्योंगी वैवार देखने की अदत बच्पन से मेरे अंदर पहले से डबलब हो चुकी थे तो एक दिन वो ललका था नहीं जिसको मैं पढ़ा रहा था बाबू मेरे लिए चाय वगरा लेके आया तो मैंने बाबू से कहा कि बाबू तेरे को ये इतना भद्दा भद्दा बोलते हैं गाली भी देते हैं और ये तेरे को क्या क्या नहीं बोलते हैं तो उनकी सेवा में लगा रहता है तो तेरे को परिशन ही नहीं होती तेरे अंदर कोई पीडा कोई तेरे अंदर छोड़ या तेरे अंदर कोई इर्सा या जलन या बदला लेने का तेरे अंदर कुछ आता नहीं है क्या मेरी जूकि मैं भी एक तरह से उनका नौकर और बाबू भी नौकर बस इतना फरक था कि मैं इंटलेक्शम नौकर था क्योकि मैं पढ़ाई के छेती में था तो मेरी एक इज़ट थी क्योकि मैं गुरू था तो मुझे आप कहा के बोला करते थे सबी जानते है तो बाबू की आँख में थोड़े से आँसू आए और बाबू बोला कि मुझे बहुत बैसानी होती है ऐसे ऐसे बोलते हैं और मैं अपना काम बड़े से इसे करता हूँ और ये मुझे जानवाई तरह टीट करते हैं तो मैंने का तू यहां पड़ा हुआ क्यों है मजबूरी है मेरे गाउं में काम नहीं है मुझे पैसी जोथ है तो मैंने का तू अपनी इस कड़वा हाट को जलन को कैसे निकालता है अब उसके आँखों के आँसू थोड़े से सूख गए और उसके चेरे पर थोड़ी सी चमक आई क्यारा आप किसे कहेंगे तो नहीं मैंने का मैं नहीं कहूँगा क्यारा मैं इनकी चाय में थूख देता हूँ मैं इनके खाने में थूख देता हूँ मैं जब लेटिन करके आता हूँ तो टट्टी के हाथ नहीं दोता मैं बनाते बनाते अगर मेरा हाथ कहीं गंद की जिगए तो मैं गंदे से ही बना देता हूं खाना, आटा मैं ऐसी हाथों से मान देता हूं तो मैंने बाभू अगर किशन तुझे पकड़ लिया क्यारा क्या कर लेगे, मेरी नौकी चले जाएगी कोई और मिल जाएगी, इन पर काम तो होने से रहा तो मैंने का जब तु मेरी चाय लाता है तो क्या उसमें भी ऐसी करता है क्यारा नहीं जो चाय मैं आपको देता हूं आपने वही चाय पी नहीं है आपने कब नहीं बदलना है कब बदलोगे तो जो मैदारी आपकी जो आपको पगड़ा दिया वो आपका बाकि आपने कोई टच नहीं करना है तो मैंने बड़ा विसम से देखा उसको कि ये तो इसने एक बड़ा सा अजीब सा तरीका निकाला हुआ है अब मुझे समझ में आया कि ये जो जिनको हम दवा कुछला हुआ या जो छोटा या जो गरीव या मजबूर लोग बोलते हैं ये अपना कही न कहीं बदला ले लेते हैं खाने में थूपके, चाय में थूपके या लेटिन की हाथ ना दोके या काम को खराब करके या पैटॉल बेचके, या गाड़ी तोड़के या गाड़ी का एक्षिजेंट करके या कोई सामान को, छोटे मुझे सामान को दवदर करके, खुदबूर्द करके या कहीं काम को बिगाड़के मतलब अपने ये मन को उसका बदला ले लेते हैं, इसका मतलब ये है कि अशान्ति अगर आप फैला होगे तो अशान्ति आपको रिटर्न में मिलेगी अगर आप गाली दोगे तो गाली का रिटर्न गाली मिलेगा ही क्योंकि बाबू ने विपस्ना तपस्या सादर नहीं किया है बाबु एक नौकर है बाबु नहीं जानता बाबु ये जानता है कि जैसा वहवार किया है उसके अंदर वैसा ही आएगा और वो वैसा ही बताएगा वैसा ही करेगा तो बाबु जैसे हजारो लाको करोडों लोग हैं जो किसी ना किसी तरीके से अपने मन को ठंडा ठीक कर लेते हैं काम बिगाड कर इसलिए अगर आप उनसे इडिशा रखेंगे जिनसे काम ले रहे हैं अपने एंप्लोई से तो ये गारंटी है कि वो आप से उससे ज़्यादा बदला ले लेंगे क्योंकि उनको समझ नहीं है अगर आप में समझ नहीं है उनसे अच्छा व्यवार करने की उनको उनके मेहनत का पैसा देने की तो उनमें तो बिल्कुल ही समझ नहीं है उनकी तो समझ का क्योंकि अगर उनमें समझ होती तो वो आपकी नौकर नहीं होते अगर उनमें समझ होती कठोटा से कठोटा सांथ नहीं होती अगर आप misbehave करेंगे गाली बखेंगे तो उससे आपको return में गाली ही मिलेगी रूप बदल जाएगा समय बदल जाएगा तरीका बदल जाएगा आपको जादा नुकसान भी हो सकता है क्योंकि बड़े बड़े छेत्रों में ऐसा भी देखा गया है कि नौकर कतल करके भी चले जाते हैं लूट के भी चले जाते हैं वो इसी गिर्णा का इसी विश्वा का परड़ाम है जो वैवार आप पूरे जीवन उनको देते हैं उस वैवार के बड़े को एकटा करके सारा वैवार आपको एक दिन दे जाते हैं इसलिए पूरी दुनिया के अंदर आशान्ती का लेवल बढ़ता जा रहा है इसको शान्त करने का एकी तरीका है कि आप भगवान बुद्ध की विपस्णा करें साधना करें और अपने एंपलोई को आदमी समझें उसको उसका हक दें उसके परिवार को दें ताकि वो जतना स्वास्ता रहेगा जतना पढ़ेगा जतना अच्छा रहेगा उतनी अच्छी आपकी सेवा भी करेगा धन्यवार